हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ खुशी। आज हम बनाएंगे chocolate ganache. इसे आप कप cake, चॉकलेट बॉल्स या cake जिसके लिए भी चाहे यूज कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। chocolate ganache बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम के करीब डार्क चॉकलेट ली है। इसे हम चाकू से ऐसे कट कर लेंगे। अगर आप डार्क चॉकलेट पसंद नहीं करते तो आप इसकी जगह कोई भी चॉकलेट ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो या आपको पसंद हो। तो मैंने इसे कट कर लिया है। इसे मैं एक मिक्सिंग बोल में डाल देती हूँ। ऐसे ही चॉकलेट के इस पीस को भी हम काट लेंगे। आप चाहे तो इसे थोड़े बड़े पीसेस में भी काट सकते हैं, तो मैं इसे भी बोल में डाल देती हूँ। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। 200 ग्राम चॉकलेट में मैं यहाँ पर एक कप से थोड़ा कम दूध डाल रही हूँ। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे बिना नमक वाला बटर। बटर डालने से गनाश में बहुत ही बढ़िया शाइन आती है। इसके बाद हम किसी भी ऐसे बर्तन में पानी को उबाल आने तक गर्म करेंगे जिसके ऊपर हमारा बोल आसानी से फिट हो जाए। पानी में उबाल आ गया है। हम यहीं पर गैस की फ्लेम को लो पर कर देंगे और अपनी चॉकलेट वाले बोल को इसके ऊपर रख देंगे। जब तक हमारी चॉकलेट अच्छे से पिघल न जाए तब तक हमें इसे ऐसे ही चलाते रहना है। तीन से चार मिनट के बाद ही आप देखेंगे हमारी चॉकलेट अच्छे से मेल्ट होकर दूध के साथ मिक्स हो गई है। अब यहीं पर हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे नीचे उतारकर हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं हमारी chocolate ganache एकदम परफेक्ट बनी है, न तो ज़्यादा गाढ़ा और न ही पतली। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।